अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Welcome back to my YouTube channel. आज का व्लॉग हमारा करोला एटी टू का है जो कि चेसिस पे ए सेवेंटी है। जैसे कि आप लोगों को पता है, ये प्रोजेक्ट मेरा पर्सनल नहीं है, मुस्तफ़ा भाई हैं इसके ऑनर और उनके लिए हम इसको रिस्टोर कर रहे हैं। आज के व्लॉग में आपको दिखाते हैं डेंटिंग माशाल्लाह से फ़ाइनल हो चुकी है और बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ़ाइनल नहीं हुई है पर नाइन्टी फाइव परसेंट फ़ाइनल हो चुकी है और उसमें क्या रिजल्ट्स हैं वो आपको चेक करा दूँ। माशाल्लाह से आप देखें सारी बॉडी लाइंस और सारा जितना भी सामान है लग गया अपनी जगह पे आ गया। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं फेंडर्स में ये जो छोटे से गैप होते हैं, जब इसकी वो पार्किंग लाइट लगती है तो वो कवर अप हो जाता है, क्योंकि इसमें पूरे फ्रंट पे क्रोम का एक गोला भी होता है बॉनट के ऊपर, तो वो सारी चीज़ों को बैलेंस करता है। इसके बाद आप देख सकते हैं फेंडर्स, साइड बॉडी कंप्लीट, जिसमें आपको दो दरवाज़े, फुटबोर्ड, पैनल वगैरह सारी चीज़ों की विजिबिलिटी ज़्यादा क्लियर आ रही होगी धूप के अंदर, इसलिए कवर कर रहे हैं ताकि पता चल सके। बाकी ज़ाहिर सी बात है छोटे मोटे ढलक इस टाइप की वेव्स होती हैं, वो अब पेंटर किया पेंटर का जॉब होगा उसको क्लियर करना। अब ये वाला दरवाज़ा माशाल्लाह से साफ़ सुथरा है, इस पर कोई इस तरह का मसला नहीं है। एक छोटा सा डेंट था माइनर सा, उसको क्लियर कर लिए। पर जो दूसरी साइड का कंप्लीट स्ट्रक्चर जो हमने परचेज़ किया था उसमें थोड़ा सा इशू था। अब यहाँ पे आप देखें तो माशाल्लाह से पिलर वगैरह, ये वाली वो जो लाइन में इशू था, ये वो वाली लाइन है जिसमें थोड़ा इशू था, इस पे यहाँ पे होल भी था, इसको कवर अप कर लिया है, सारा प्रॉपर हो गया है। दरवाज़े भी खोलते हैं, आपको दिखाते हैं अंदर से, आप ये देख सकते हैं, ठीक है। व्हील आर्च, फुटबोर्ड वाला एरिया सारा उस साइड पे, वो सामने अगर आपको नज़र आ रहा हो तो वो भी आप चेक कर लें कि वहाँ पे छोटा पीस वगैरह जो लगाना था वो लगा लिया। रूफ़ ऊपर से चेक कर लें, साइड क्लियरेंस काफ़ी माशाल्लाह से अच्छी होगी। अंदर से इनको बहुत ज़्यादा छीला नहीं गया माशाल्लाह से, जो हमें लग रहा था कि ज़्यादा मसला है उस तरह का कोई मसला नहीं है। ये जगह भी सैंडिंग से क्लियर हो जाएगी। गाड़ी को वॉश भी किया था सारा चेक करने के बाद, यानी कि अब मज़ीद आगे प्रोग्रेस इसकी बढ़ाई जा रही है। ये वाला पीस जो है हमने निकालना है, वो निकाल लेंगे डोर जब खोलेंगे। अभी हम इसको फ़िलहाल छो यानी कि खोल नहीं रहे, जब खोलेंगे तो ये वाला हम पार्ट क्लियर कर लेंगे इसमें।
इसके अलावा बैक आपको चेक कराऊँ तो ये देखें जी, माशाल्लाह से बैक एंड कंप्लीट हो गया है, जिसमें आप देख सकते हैं पीछे बेस भी क्लियर हो गई है। बाकी जो थोड़ा सा बैलेंस करना है वो बम्पर जब वापस हम अटैच करेंगे, ऑलमोस्ट बैलेंस है, ऐसा नहीं है कि डी शेप है, पर ये वाली जो जगह है थोड़ी सी इस जगह पे हमें काम करना पड़ेगा, इसको हम स्ट्रेट करेंगे। मगर ये कि वहाँ पे असल में फ्यूल टैंक आता है तो वो उसके हिसाब से बैलेंस हो जाता है। इस वक्त थोड़ा सा हमें अनबैलेंस लग रहा होगा, तो इसको भी हम चेक करा लेंगे करामत भाई से। इसके अलावा ये हमारी आ गई पैसेंजर साइड। इस साइड पे थोड़ी सी धूप की रिफ्लेक्शन दूसरी तरफ से आ रही, तो विजिबिलिटी इतनी अच्छी नहीं है। ये दरवाज़े वगैरह हमारे क्लियर हो गए हैं, ठीक है। अंदर से मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला एरिया इसलिए दिखाना है क्योंकि यहाँ पे डैमेज था। ये देखें जी, ये पीस भी लगे हैं, ये पूरा हमने चेंज भी किया है। यहाँ पे थोड़ा सा मसला था, उसको भी क्लियर किया है। ये वाली जगह डैमेज थी, यानी कि गाड़ी हिट थी, ये अंदर आया हुआ था, प्रेस हुआ हुआ था, उसको जगह पे कर ली है। फ्लोर वर्क हमारा तकरीबन उसमें इतना ज़्यादा काम नहीं था, जो कि एक अच्छी चीज़ है। दो पीस लगने थे, वो प्रॉपरली लग चुके हैं। इसके बाद दरवाज़े अंदर से आप देख सकते हैं, झड़पे वगैरह क्लियर हैं, पिलर, बाकी सारी चीज़ें माशाल्लाह से क्लियर है। विंड स्क्रीन हमने नहीं खोली, उसका एक रीज़न ये था कि बिल्कुल क्लियर है तो खोलने की इतनी ख़ास ज़रूरत नहीं है। वैसे हमने गोले हटा लिए हैं तो उससे फ़ायदा ये होगा कि पेंट हमारा जो काम है वो प्रॉपर हो जाएगा, उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं आएगा। तो ये है जी अभी तक की नई अपडेट्स करोला की डेंटिंग के रिगार्डिंग। अब हमारा नेक्स्ट प्रोसीजर होगा जिसमें wiring work, denting, wiring work, mechanical कुछ चीज़ें और पेंट जॉब का। इसी के साथ मुझे दें इजाज़त, अपना रखें ख्याल। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है अपकमिंग व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।